हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki Duniya में। तो साथियों, आज की जो इन्फॉर्मेशन है बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव एंड यूज़फुल रहने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग। जी हाँ साथियों, बिहार तकनीकी सेवा आयोग यहाँ पे जो है एडमिट कार्ड जारी किया है, ठीक है। एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग यहाँ पे इंफॉर्मेशन जारी किया है। एंड इसके साथ ही BTSC ANM का भी दो बहुत ही बड़ी खबर है। तो चलते हैं स्वास्थ्य विभाग में क्या कुछ यहाँ पे न्यूज़ चल रही है, देखते हैं। तो गाइस, इन्फॉर्मेशन को जानने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि मेरे द्वारा दिया गया हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन बिना किसी देरी का सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओके साथियों, तो समय को न गवाते हुए चलते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर, देखते हैं BTSC ने यानी बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने जो यहाँ पे ऑफिशियल सूचना जारी किया है, आवश्यक सूचना जारी किया है, वो क्या है। ओके गाइस, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो कि तेजस्वी बोले शिक्षक नियुक्ति के बाद स्वास्थ्य विभाग में 1.40 लाख लोगों की नौकरी दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही बड़ी अपडेट है कि 1.40 लाख लोगों को यहाँ पे नौकरी दी जाएगी, वो भी स्वास्थ्य विभाग में। जी हाँ, ये पटना स्थल की न्यूज़ आ रही है, जिसमें उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि 1.70 लाख शिक्षकों की नियुक्ति के बाद जो है स्वास्थ्य विभाग में 1.40 लाख लोगों को नौकरी दी जाएगी। हमारी सरकार इसी कार्यकाल में 10 लाख लोगों को नौकरी देगी। वे मीडिया से यहाँ पर जो है मुखातिब थे। देखिए यहाँ पे मीडिया से मुखातिब थे और उन्होंने कहा कि 2000 यहाँ पे बीस बीस यानी 2020 के चुनाव में हमारा मुख्य एजेंडा बेरोजगार था। हमने 10 लाख लोगों को सरकारी नौकरी देने की बात कही थी, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी 10 लाख यहाँ पे लोगों को नौकरी और 10 लाख लोगों को रोजगार देने की बात कही। लगातार नियुक्तियां हो रही है और देश में सबसे ज़्यादा सरकारी नौकरी बिहार में दी जा रही है, जिसका यहाँ पे बिहार मॉडल बना है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमने नियुक्ति पत्र बांटना शुरू किया तो प्रधानमंत्री ने भी ऐसा किया कि यहाँ पे सीबीआई द्वारा लागू लालू प्रसाद की जमानत के विरोध पर सवाल पर तेजस्वी ने कहा, हम लोग डरने या झुकने वाले नहीं हैं। यहाँ पे कोर्ट ने अपना पक्ष रखेगी और केंद्रीय जांच एजेंसियों ने सरकार पर यहाँ पे भारी दुरुपयोग कर, कर रही है, ठीक है। तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ी अपडेट थी और ये जो न्यूज़ थी ये 25/8/23 यानी कल के डेट की थी, लेकिन गाइस समय नहीं मिलने के कारण ये न्यूज़ मैं आप सभी को नहीं दे पाई, सॉरी। और भी इसके साथ ही आज का जो यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट है वो भी ANM को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक बने रहिए। चलते हैं, देख लेते हैं और भी जो नोटिस है, नोटिफिकेशन जारी किया गया इसको।
गाइस यहाँ पे एक बार फिर से जो है एएनएम को लेकर यहाँ पे लिखित परीक्षा से होगी एएनएम नियुक्ति, बनेगा यहाँ पे कैडर, हो सकेगा स्थानांतरण। अपने आप में बहुत बड़ी न्यूज़ है ये एएनएम को लेकर, ठीक है। तो इसको यहाँ पे लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या बताया गया। यहाँ पे कहा जा रहा है बिहार में एएनएम यानी कि ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफरी की बहाली में अब लिखित परीक्षा से होगी। सरकार एएनएम का स्टेट कैडर भी बनाएगी ताकि आवश्यकता पड़ने पर इसका एक जिला से दूसरे जिला में तबादला भी किया जा सकेगा। यहाँ पे मंगलवार को उप मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई यहाँ पे राजकीय मंत्रिमंडल की बैठक के इस प्रस्ताव की स्वीकृति दी गई, जिसमें कि यहाँ पर 25 प्रस्ताव स्वीकृत किए गए, ठीक है। 25 प्रस्ताव स्वीकृत किए गए, जिसमें सरकार के यहाँ पे मद्य निषेध उत्पादन अधिनियम 2016 में संशोधन का प्रस्ताव का स्वीकृत किया गया। और इसके बाद शराब यहाँ पे होने पकड़ने से वाहन बीमा का 50% के स्थानांतरण पर यहाँ पे बात की गई। एंड इसके साथ हम बात कर लेते हैं एएनएम बहाली लिखित परीक्षा आयोग कौन सा आयोग करेगी, आयोग परीक्षा आयोजित करेगा। एंड पूर्व में बहाली अंकों के आधार पर हो, होती थी, ठीक है। यहाँ पे कहा है कि पूर्व में जो बहाली होती थी ये अंकों के आधार पर होती थी, लेकिन यहाँ पर जो है नई नियमावली प्रभारी के बाद एएनएम की यहाँ पे जो भी नियुक्तियाँ होगी वो नई नियमावली में किए गए परिधान के तहत होगी। बता दें कि राज्य में अस्थायी एएनएम यहाँ पर इतनी संख्या, बहुत बड़ी संख्या में आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, यानी कि उनतीस हजार चार सौ उनासी पद यहाँ पे स्वीकृत है और इनमें से ग्यारह हजार आठ सौ चौबीस पद रिक्त है, ठीक है। इन पदों के अलावा एएनएम की संविदा आधारित जो है ग्यारह हजार दो सौ चार पर यहाँ पे स्वीकृत की विरुद्ध जो है पंद्रह यहाँ पे जो है पंद्रह सौ चौरासी पदों पर संविदा एएनएम कार्यरत है। तो ये सब अपने आप में बहुत बड़ी न्यूज़ है कि एएनएम को लेकर यहाँ पे काफ़ी लोग जागरूक हैं। एएनएम की बहाली की पूर्व जो है नियमावली जो निरस्त कर दी गई, इसके लेकर यहाँ पे बातचीत चल रही है। तो एएनएम अभी अब जो है अपने आप में बहुत बड़ा यहाँ पे पैर फैला रखा है, ठीक है। तो बहुत बड़ी यहाँ पे बात है एएनएम का, खास करके यहाँ पे लिखित परीक्षा की जो बात की जा रही है दोस्तों, ये बहुत ही बड़ी अपने आप में एक न्यू अपडेट है। एंड इसके साथ ही आज की एक और बड़ी खबरें हैं, तो चलते हैं वो भी देख लेते हैं। तो गाइस इसी प्रकार यहाँ पे ये भी आप सभी को कुछ दिन पहले पेपर में देखने को मिला था, अगले माह यहाँ पे जारी होगा एएनएम का नियुक्ति शेड्यूल। एंड ये जो है अस्थायी नियुक्ति को लेकर एएनएम उतरी है यहाँ पे, तो इन लोग जो चिल्ला रहे हैं यहाँ पे अनिश्चितकालीन धरना जो कर रहे हैं, ठीक है, इन लोग का होने वाला इससे कुछ नहीं है, ठीक है। बीटीएससी ने अगर मूड बना लिया, मैं हमेशा यही कहती हूँ कि आप लोग प्रिपरेशन में जुड़ जाइए, ठीक है, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये सब अगर आप देख लिए हो गाइस, तो देख लेते हैं थोड़ा सा और एक न्यूज़ है वो भी।
यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे कहा गया है दस हज़ार पदों पर अस्थायी बहाली होगी, ठीक है। तो ये जो है खास कर के लिए यहाँ पे ANM के लिए दस हज़ार सात सौ नौ पर यहाँ पे अस्थायी बहाली, ये तो आप सभी को पता है कि ये टुडे न्यूज़ है, ठीक है। ये अपने आप में जो है बहुत ही बड़ी अपडेट है, जिसमें यहाँ पे कौन-कौन से पद हैं, यहाँ पे पंचायत सचिव, राजस्व कर्मी, सहायक प्राध्यापक, इन पदों पर होगी नियुक्ति। ये सब भी देख लीजिए, यहाँ पे दस हज़ार पद में से इन सब आ रहे हैं और अकेला तो बाकी दस हज़ार सात सौ नौ ANM का है, वो तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। तो ये जो बिहार में दस हज़ार से अधिक पदों पर होगी बहाली, ये सभी नियुक्तियाँ जो है स्थायी प्रकृति की होंगी, जिसमें राज्य के, तो ये सब जो है लाइन बाय लाइन श्रम विभाग और कौन-कौन से विभाग में आ रहे हैं सारा यहाँ पे दे दिया गया है। रिक्त पद क्या है और कौन सा यहाँ पे पद नाम है, तो ये देख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इसके साथ ही यहाँ पे चलते हैं हम नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो भी देख लेते हैं। शिक्षक बहाली का दूसरा चरण साल के अंत तक और आएगी यहाँ पे, तो इसको थोड़ा सा स्किप करते हैं और नेक्स्ट जो है हमारा, तो ये हम देख लेते हैं। और बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने एक बार फिर से यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है और ये जो नोटिस है ये बिहार सरकार के विभिन्न पदों के लिए के अंतर्गत यहाँ पे जो है वाहन चालक के कुल 145 रिक्त पद है और इनका जो यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, ये एक छः एक नौ तेईस से तीस नौ तेईस तक जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन का डेट दिया गया है, ए-, एक मंथ का, ठीक है, एक मंथ का है। तो ये देख लीजिए। और इसका जो वेबसाइट पे अट्ठाईस आठ तेईस को सब कुछ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो ये BTSC ने जो है लगातार BTSC लगातार जो है अपना जो भी वर्क है कर रही है, तो इससे एक उम्मीद जगती है कि बस ANM दस हज़ार सात सौ नौ का भी बहुत ही जल्द होगा। ओके, हर विभाग में वो अभी यहाँ पे चालक वाला था, लेकिन यहाँ पे जो है ये फिर से एक नई सूचना है जो आईटीआई योग्यताधारी आप देख पा रहे होंगे, इसका विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार तेईस से छत्तीस, यानी कि अब आपके मन में चल रहे होंगे सात से छत्तीस कैसे, ठीक है। तो दोस्तों सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह इस तरह जो है सात से लेकर छत्तीस तक जो है व्यवसाय अनुदेशक के विभिन्न पदों पर जो नियुक्ति निकाली गई थी उसका विज्ञापन संख्या जारी किया गया था, ठीक है। इसको आप लोग देख लीजिए, लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिए, समझना है तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। एंड, अ, अगर किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन गाइस, इंफॉर्मेशन, एजुकेशन के रिगार्डिंग अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल जो है हमारा Nursing ki Duniya, ओके गाइस, टेलीग्राम जो चैनल है वो Nursing ki Duniya है, वो आप ज्वाइन करके वहाँ से हर एक चीज़ का जो है अपडेट लेते रहिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम फिर next informative and authentic video के साथ, तब तक ले चैनल पे बने रहें। बाय बाय, ठीक है साथियों।